Hello and welcome friends, Tally Prime सीखने के सीरेज में मैं सुराज आपका स्वागत करता हूँ और आज की ये वीडियो है Tally Prime की Tally Prime के अंतरगत एक हमारे विवर हैं जिनका सवाल है कि सर डेस्क्रिप्शन वाली डीकेल जो है जो नहीं हो रही है जब हम GST चालू कर रहे हैं उस वक्त डेस्क्रिप्शन वाली डीटेल नहीं आ रही है तो यह डेस्क्रिप्शन वाली डीटेल कैसे आएगे तो एक दिखी कंपणी पहले से बनी ही है अब अगर आपको इस कंपणी में याप गेट्व अफ टैली टैली की मेन मेन्यू देख सकते हैं अगर इस कंपणी में आपको GST चालू करना है तो पहले तो एफिलेबेंट प्रेस करना होगा देन एंटर करना होगा और यहाँ पर आपको यह जो GST आप्शन है इसको आपक प्रेस करेंगे और जैसे यह करते हैं तो आप देखेंगे की यहाँ पर डेसक्रिप्टन और HSN कोड का ओप्शन शो हो रहा है लेकिन शायद आपके विन आपको आपको करना क्या है कीबोर्ड से F12 प्रेस करना है अगर नहीं शो हो रहा है तो F12 प्रेस कीजिए और यहाँ पर देखिए दिया हुआ है allow hsn oblic sse इसको आप double click करिएगा तो यह off हो जाएगा अब जब यह off हो जाएगा तो होगा क्या तो यहां पर यह आप हो जाएगा तो यहां पर additional जो description आ रहा था वो गायब हो जाएगा चीक है तो यहां पर वो गायब हो गया तो आपको इस तरीके स अगर आपको न दिख रहा हूँ तो आप फिर क्या करेंगे फिर दुबारा से f12 प्रेस करेंगे और इसको yes करेंगे क्या लिखा हुआ है allow hsn oblic sse तो यहां पर description आपका चालू हो जाएगा यह देखिए यहां पर hsn का description भी लिख सकते हैं आप और यहां hsn code भी लिख सकते है तो यह hsn code को चालू करने का तरीका है कि आप कैसे इसको चालू करेंगे ठीक है तो अगर आप चालू नहीं कर पा रहे हैं तो यह आसानी के साथ चालू कर सकते हैं मैंने आपको बता दिया उमिद करता हूँ कि आपको समझ में आया होगा कि यह कैसे आपको चालू करना है ठ सब्सक्राइब करना ना बुलिएगा थैंक यू पर वर्टिंग इस वीडियो